फूल है, खुशबू है, हवा है, पानी है, धरती है, आसमान है, ईश्वर है, भक्त हैं, गुरुजी हैं, संगत है और जन्म है तो मृत्यु भी निश्चित होगी ही होगी। Jai Mata Di, जय Guru ji to my all dear YouTube family. तो प्यारी संगत जी, बड़े ही दुखद हृदय से मैं आप सबको सूचित करती हूँ कि संगत जी, जिन आंटी जी का बेड़ा गुरुजी महाराज जी ने हम सबके कंधे पे डाला था, जिनकी आपने भी दिल और जान से मदद की है, बहुत सारी संगत जो है हमारी यूट्यूब का परिवार है, व्हाट्सएप का मेरा जो ग्रुप था, जितने भी हमारी गुरु परिवार के सदस्य हैं, संगत है, सभी ने दिलो जान से आंटी जी की मदद की थी, जिससे जो बनता था सभी ने अपनी हेल्प भेजी, सपोर्ट किया, मेडिसिन्स दी, जो भी आंटी जी की आखिरी तक इच्छा थी संगत जी, तो वो सभी ने पूरी की हैं। और शुक्राना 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 आप सभी संगत का, जिन्होंने इतनी एक वीडियो डालने से उनको इतनी सपोर्ट दी है। तो संगत जी, आज मैं आपको दुखी हृदय से बता देती हूँ कि वो जो आंटी जी जिनके लिए हम सब मिलके प्रयास कर रहे थे उन्हें बचाने का, तो उनकी आज सुबह मॉर्निंग सुबह चार बजे मृत्यु हो गई है, यानी कि आज बीस जुलाई को। तो मैं सुबह ही वीडियो डाल देती, लेकिन मुझे सुबह वहाँ जाना पड़ा। उनकी जो बहू है रितु आंटी, उनका फ़ोन आ गया था, तो मैं और हिमांशी चले गए थे दोनों संगत जी। और जब वहाँ से आई हूँ तो मैं भी लेट हो गई थी, घर पे आके नहा धो के आज का हमारा सत्संग था, वहाँ चले गए थे। तो अभी सत्संग से लौट के आई हूँ, तो मैंने सोचा ये वीडियो बना के आपके लिए डाल दूँ कि जो भी संगत ने जिसने भी जो जो सेवा भेजी है उनका मैं तहे दिल से शुक्राना करती हूँ। और संगत जी, जो रितु आंटी हैं उनकी बहू, तो वो बता रही थी कि जितना दुख उन्होंने जीवित अवस्था में पाया है, जितना जीते जी उन्होंने पाया है, मरने से कुछ समय पहले वो बिल्कुल स्वस्थ हो गई थी और बहुत ही खुशी खुशी गुरुजी ने उनको अपने चरणों में जगह दी है। मंत्र जाप करते हुए उन्होंने गुरुजी महाराज जी के चरणों में जगह पाई है। और आखिरी सांस तक, जैसे कि पहले वो आए आए करती थी, उन्होंने आए आए ना करके जय गुरुजी जय गुरुजी बोला है और गुरुजी के चरणों में मोक्ष की प्राप्ति की है। बड़ी ही दुखी थी आंटी जी भी, क्योंकि उन्होंने बहुत प्रयास किया, लेकिन संगत जी अंदर से कहीं ना कहीं हमें भी पता था, क्योंकि उनके लंग्स में भी पानी भर गया था। बस हम एक प्रयास कर रहे थे कि चलो जब तक हैं थोड़ा उनकी इच्छाएं पूरी कर लें और उनकी जो ज़रूरतें हैं वो पूरी कर लें। उनको बेड सोल वाले बेड की ज़रूरत थी। संगत जी सभी ने मिलकर योगदान दिया, हमने वो भी पहुंचाया, डायपर पहुंचाए, तो बहुत सारे मतलब सारी संगत ने मिलकर बहुत सेवा की। तो मैं आखिर में अब यही कहूँगी संगत जी, वो आंटी जी का स्वर्गवास हो गया है, गुरुजी ने उनको अपने चरणों में जगह दे दी है। तो आपका बहुत बहुत शुक्राना जिन्होंने इतना साथ दिया। और दुख तो होता ही है जब इंसान चला जाता है, पर ज़िंदगी की सच्चाई यही है कि जिसने जन्म लिया है संगत जी, उसकी मृत्यु भी होगी। तो शायद आंटी जी का आखिरी समय आ गया था, लेकिन जो कर्जा था वो कर्जा ही कहते हैं। जिन जिन संगतों ने भी जो जो भी सेवा दी है, जब हमने भी अगर कुछ किया है तो हमने कोई ना कोई उनका कर्जा चुकाना था जो हमने किसी बहाने से चुकाया। या तो यूँ कह लीजिए कि गुरुजी महाराज ने उनकी मौत की जो जो क्रियाक्रम की व्यवस्था थी गुरुजी महाराज ने पहले से ही कर दी, ताकि जो रितु आंटी है उनको किसी के अधीन नहीं होना पड़े, क्योंकि संगत जी बिना पैसे के कुछ भी नहीं होता। आजकल जितनी खुशियों में पैसे लगते हैं उससे कहीं ज़्यादा पैसे आजकल मृत्यु में संगत जी लगते हैं। जो भी रीति रिवाज होते हैं, रस्में करनी पड़ती हैं, तो जीवन खुशी गम दोनों ही पैसों से आजकल संगत जी होती है। तो गुरुजी ने कहीं ना कहीं इंतजाम कर दिया था। और एक दिन संगत जी मुझे स्वरूप मिला था किसी संगत के घर से, तो मैं आंटी जी के कमरे में लगा आई थी और आंटी जी रोज़ उन्हीं से बातें करती थी वो वाले स्वरूप से। रितु आंटी बता रही थी कि गुरुजी के जो उन्होंने अपने घर में जो रूम बनाया है वहाँ तक वो आंटी नहीं पहुँच पाती थी, और वो वहीं पे जो आपने आंटी जी स्वरूप लगाया था अनु आंटी, तो उसी से बातें करती थी। और जब उन्होंने संगत जी दो कदम अपने उठाए थे ना साढ़े तीन महीने बाद, तो हमें कहीं ना कहीं एक होप हो गई थी कि शायद ये ठीक हो जाएं और ये चलें। लेकिन आ, वही बात आ गई कि किसी को भी ज़िंदगी और मौत का नहीं पता होता, कब इंसान का आखिरी दिन हो, कब वो आखिरी सांसें लें। और मैंने और हिमांशी ने तय किया था कि हम आंटी जी के लिए थोड़े दिनों में ये वो जो क्या होता है जिसके सहारे से बंदा चलता है, वॉकर, हाँ, कि वॉकर लेके जाएंगे, ताकि आंटी जी में अगर चलने की अगर एक चाहत अंदर आई है तो वो ज़रूर चलेंगी। लेकिन संगत जी जो सच्चाई है वो कुछ और ही थी। आंटी जी की इतनी ही ज़िंदगी लिखी थी और आ, उनकी थोड़े दिन पहले पूरे शरीर में पस हो गई थी और इतने बड़े बड़े होल हो गए थे उनकी बॉडी में। आज रितु आंटी ने हमें दिखाए हैं और कितने कष्ट में थी, और गुरुजी ने उनको इन कष्टों से मुक्ति दी थी। खुद पास जाके गुरुजी ने उनको अपनी गोदी में समाया है। रितु आंटी बता रही थी कि जब हम रात को दिया उनको दे रहे थे तो हम कह रहे थे कि मम्मी जी ये दिया देखो, और बातें करते करते वो गई हैं और जाते वक्त उनको जरा सी भी तकलीफ़ नहीं हुई है। तो उन्होंने दिया देखा है और गुरुजी की ओर देखा है और बोला है जय गुरुजी। और एक रात पहले ही उन्होंने बता दिया था कि मैं कल चली जाऊंगी। देखिए कहीं ना कहीं आ, हमें अंदर से ही हो जाती है इंट्यूशन अपने मरने की भी, या यूँ कह लीजिए अपने आखिरी जब प्राण निकलने हो तो कहीं ना कहीं इंसान में इतनी पावर होती है कि उन्हें पता चल जाता है। और वो रात भर से ही कह रहे थे अपने परिवार को कि मैं सुबह चली जाऊंगी, लेकिन परिवार वाले कभी भी नहीं ये बात सोचते हैं कि ये चली जाएंगी सच्ची में। लेकिन देखिए गुरुजी ने उनको अपने चरणों में संभाल संभाल लिया, मैं कहूँगी अपने चरणों में जगह दे दी। गुरुजी महाराज उनको अगला जन्म नसीब खुशियों से भरा हो। उनको बड़ा कष्ट उन्होंने भोगा है, पहले पति की मृत्यु, फिर बेटे, सॉरी, पहले बेटे की मृत्यु, फिर पति की मृत्यु और उसके बाद खुद का जीवन बीमारियों में बिताना, तो बहुत ही कठिन सा समय उनका रहा है। तो संगत जी मिलके सब उनके उनके लिए अरदास करें ताकि उनको मोक्ष की प्राप्ति हो, गुरु जी के चरणों में जगह मिले। तो आओ संगत जी सब मिलके तीन बार गुरु जी के मंत्र का जाप करते हैं ताकि उनको ब्लेसिंग्स मिल सके और श्रद्धांजलि भी हो हमारी तरफ से। तो चलिए संगत जी मिलके बोलते हैं, महामंत्र का जाप करते हैं। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। हे मेरे दाता, सब पर अपनी कृपा बरसाना। ऐसी जैसे सुख में मौत इसको मैं कहूँगी, उन्होंने जब तक वो जिंदी थी दुखी दुख काटा, पर जब उनको मृत्यु मिली है, बड़ी सुख में मृत्यु मिली है कि एकदम से आंखें बंद हो गई हैं। और ऐसी मौत बड़ी ही किस्मत वालों की होती है कि किसी पे बोझ नहीं बनी है, तड़पी नहीं है, कोई कष्ट नहीं हुआ है जाते जाते। तो तो रितु आंटी जी जो हैं वो सभी संगत का शुक्राना कर रही थी कि उन्होंने औखे वक्त पे सभी ने उनका बहुत साथ दिया है, तो आप सबका शुक्राना। तो सुबह का जो माहौल था उनसे बात कराने का नहीं था, तो कभी संगत जी मुझे मौका मिला तो मैं आप सबकी बात उनसे ज़रूर कराऊंगी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना। और शुक्राना मेरे प्यारे गुरु जी महाराज, जो आपने इतनी प्यारी family दी है, इतना प्यारा गुरु परिवार दिया है, जो दूसरों के दुखों को काटने में उनकी मदद करता है। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।